कहीं जोल भी उनको काफी दिक्कते दे रहा है जॉनतन आशुतोस संसकारी एंड सिप देखने को मिलेंगे लेट सी कि वो कितनी जल्दी आगे जाएंगे और कितना जादा वह वैल्यूस निकालेंगे उनके सामने जो जस्त तीन देखने को मिल रही है या फाइप निकालने वा क्लच यहाँ पर कोशिच की और कोशिचों में नौक निकाल लिया है देखनी की बात यह है कि अब सिंग काप कितनी अच्छी तरीके से उनका इस गेम में आगमन देखने को मिलेगा बट सिम को भी नौक कर दिये गया जॉनतन दा लास्ट निन स्टेंडिक फ्रॉम इस टीम क कोशिच काफी अच्छी इनको यहाँ पर करनी पड़ेगी अगर ये क्लच निकालना है क्योंकि तीनों के तीनों खिलाडी गॉडल के सेम संसकारी आसुतोस तीनों ही यहाँ पर बाहर होते वे देखने को मिल रहे हैं मिल चुके हैं और जॉनतन एक आखरी इकलोते प्लियर जहाँ पर पूरा का पूरा गॉडल आसुतोस और जॉनतन ने एक एक करके समाप्त किया है लेकिन आसुतोस समाप्त हो चुके है बर जॉनतन एक आखरी खिलाडी है शेड के अंदर गए लेकिन शेड के अंदर वो कितनी देर रह सकते हैं क्योंकि वो जो लुटे रहे हैं ज औरिजिनल थाला बंती भी देखरी को मिलेगी गॉडल हमारे सामने मौजूद जहां पर संसकारी को डाउन किया जाएगा जॉनतन भी डाउन हो चुके और एक बार फिर से पैन आई की सोल चाहती क्या है आकिर मैचे और आकरी मैच में भी गॉडल के फैंस को इतना बड़ा इनस करेंगे एक सवाल लेकर के अभी तक जीवित हैं लेकिन रिप्लाई भी खुद ही है जब तक जीवित रहेंगे तब तक इनकी कहीं कहीं ना कहीं टीम इनके नाम के साथ जीवित रहेगी एक अंच्छा याँट पर फिरिसस को हैं trata after